अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बना रहे हैं lachha paratha. Lachha paratha बनाने के लिए वाइट आटा लिया है गूंदा हुआ। तो सबसे पहले हम पेड़े बना लेते हैं। पेड़े हमारे बन चुके हैं। अब हम इनको बेलन से बेलते हैं। बेली हुई रोटी के ऊपर घी लगाते हैं और घी के ऊपर खुश्क आटा डाल देते हैं। अब हम इसके लच्छे बनाने के लिए इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे कि इसकी फोल्डिंग आगे को भी हो और पीछे को भी। आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह से इसकी बहुत अच्छी सी layers बन रही हैं। अब हम इसको रोल करके इसका पेड़ा बना लेते हैं और इसी तरह से बाकी के पेड़े भी बनाएंगे। पाँच मिनट रखने के बाद पेड़े को खुश्क आटा लगाकर बेल लेते हैं। तवा हमारा गर्म हो चुका है और इसको ऊपर डालते हैं और घी लगा के इसकी साइड को पलटते हैं। इसी तरह से बाकी साइडों को भी घी लगाकर पलटते रहते हैं और ये अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है। माशाल्लाह से इसके लच्छे बहुत अच्छे नज़र आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह से lachha paratha बन चुका है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से करें ताकि हर नई आने वाली video आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह हाफिज़।